हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में functions को देखेंगे। तो चलिए देखते हैं फंक्शन का डेफिनेशन क्या होता है। Let A and B be two non empty sets. A function f from A to B is a set of order pairs. F subset है ए क्रॉस बी का, with the property that for each elements A in A there is a unique elements B in B such that A B क्या होना चाहिए, बिलोंग करना चाहिए उस फंक्शन में, यानी कि एफ में। The statement f is function from A to B is represented symbolically by f such that A tends to B या A tends to B। तो ये मेरा क्या हो गया, फंक्शन का डेफिनेशन हो गया। तो फंक्शन हम किसमें, सबसे पहले मेरे पास सेट आता है और सेट के बाद Relation आता है और Relation के बाद फंक्शन आता है। तो फंक्शन कब डिफाइन होगा, जब दो सेट होगा और उस सेट के बीच में कोई Relation होगा तब क्या होगा, वो फंक्शन हो जाएगा। तो क्या सभी Relation फंक्शन होते हैं? तो नहीं, सारे Relation फंक्शन नहीं होते हैं। फंक्शन होने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, वो अगर फुलफिल कर रहा है तभी वो फंक्शन होगा, नहीं तो अगर फुलफिल नहीं कर रहा है तो वो Relation मेरा फंक्शन नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं। हमारे पास दो सेट है, एक सेट ए है एंड अनदर सेट बी है, और एक फंक्शन एफ है जो डिफाइन हो रहा है set A A to set A to set B मेरा एक फंक्शन डिफाइन हो रहा है। और फंक्शन क्या है, मान लेते हैं सेट ए का एलिमेंट वन टू थ्री है और ये मान लेते हैं ए बी सी है, ये सेट बी का एलिमेंट है। तो ये सेट ए जो है वो रिलेटेड कैसे है, सेट ए का वन जो है एलिमेंट वन वो रिलेटेड है सेट बी से, एंड जो टू है वो रिलेटेड है सेट बी से, और ये थ्री रिलेटेड है सेट बी के एलिमेंट बी से। तो ये वन ए से रिलेटेड है और ये टू एंड थ्री ये दोनों मेरा सेट बी के बी से बी एलिमेंट से रिलेटेड है। तो ये हो गया मेरा क्या Relation दिखा रहा है। तो क्या इसको फंक्शन बोलेंगे? तो हाँ, इसको हम फंक्शन बोलेंगे। फंक्शन कब नहीं बोलेंगे? तो अगर मेरा कोई भी दो सेट है, मान लेते ये एक मेरा सेट ए है एंड सेकेंड वाला सेट बी है, अगर इसमें मेरा ए का एलिमेंट है वन टू थ्री और इसका ए बी, अगर तो ये तो मेरा फंक्शन हो गया। अब फंक्शन कब कहेंगे कि कोई Relation फंक्शन नहीं है? तो अगर मेरा सेट ए है उसका एलिमेंट वन टू थ्री है, इसमें से अगर कोई एक एलिमेंट खाली रह जाता है, सेट बी के एलिमेंट से रिलेटेड नहीं रहता है, तो उसको क्या बोलेंगे, वो एक फंक्शन नहीं है। जैसे मैं मैं यहाँ पे एक मैपिंग करती हूँ, सेट ए है और सेट ए का एलिमेंट वन है जो कि सेट बी के एलिमेंट ए से रिलेटेड है, और एंड टू है वो क्या है, बी से रिलेटेड है, और यहाँ पे एक सी ले लेते हैं।
तो देखते हैं कि क्या ये एक फंक्शन होगा, तो नहीं होगा। कोई भी अगर मेरा ये रिलेशन है, कोई भी मेरा फंक्शन है, अगर उसका जो प्री इमेज, इसको बोलते हैं प्री इमेज, प्री इमेज अगर कोई भी खाली रह जाता है तो उसको फंक्शन नहीं बोलेंगे, तो ये मेरा फंक्शन नहीं है। तो क्या इसमें भी खाली रहने से फंक्शन नहीं होगा? तो नहीं, इसमें खाली रहे कोई बात नहीं है, ये फंक्शन कहलाएगा। लेकिन अगर इसमें कोई भी एलिमेंट खाली रहता है तो वो फंक्शन नहीं कहलाएगा, तो ये फंक्शन नहीं कहलाएगा। और एक और होता है फंक्शन नहीं होने का, अगर मेरा क्या, अगर ये मेरा है प्री इमेज, अगर प्री इमेज और ये इमेज है, अगर प्री इमेज मेरा एक ही प्री इमेज अगर दो से रिलेटेड है इसमें, जैसे ये टू है तो अगर टू यहाँ सी से रिलेटेड है तो क्या ये ये फंक्शन कहलाएगा? तो नहीं, ये भी एक फंक्शन नहीं कहलाएगा। तो दो कंडीशन देखना रहता है, पहला इसमें से कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए, और सेकेंड इसका कोई भी एलिमेंट का इमेज दो, कोई भी एक एलिमेंट का इमेज दो नहीं होना चाहिए। अगर ऐस ये दोनों कंडीशन रह रहा है तो वो फंक्शन नहीं होगा, अदरवाइज फंक्शन कहलाएगा। तो ये हो गया मेरा फंक्शन का डिफिनेशन। तो फंक्शन का डिफिनीशन और फंक्शन किसको बोलेंगे ये सब तो हो गया। अब अगर कोई फंक्शन के डिफिनीशन को फुलफिल कर रहा है तो उसमें तीन टर्म को देखते हैं। पहला domain and second range and third number codomain. तो domain किसको बोलेंगे? तो ये जो मेरा पहला सेट होगा जो रिलेटेड होगा सेट बी से, तो पहले सेट के जो भी एलिमेंट होंगे वो क्या हो जाएंगे, domain हो जाएंगे। तो domain मेरा क्या हो जाएगा, वन टू एंड थ्री, ये क्या हो जाएगा, domain हो जाएगा। और सेकेंड में जो है, जो मान ले, मान लो कि ये वन ए से रिलेटेड है, टू बी से, थ्री भी बी से, तो सेट ए के जो भी एलिमेंट सेट बी में जो रिलेटेड होंगे वो क्या हो जाएंगे, range हो जाएंगे। तो range क्या हो जाएगा, ए एंड बी। और को domain क्या हो जाएगा, को domain ये सेट बी के सारे एलिमेंट को क्या बोलेंगे, को domain. तो ए बी सी ये क्या हो गया, को domain हो गया। तो domain समझ गए, range समझ गए और को domain भी समझ गए। अब चलिए टाइप ऑफ फंक्शन देखते हैं। फंक्शन के मेन चार टाइप होते हैं। पहला मेरा आ गया वन टू वन और इसको इंजेक्टिव भी बोलते हैं। सेकेंड मेरा मेनी टू वन और third into and fourth onto, जिसको सर्जेक्टिव बोलते हैं। एंड इस सारे को मिक्स करके बनते हैं अदर टाइप्स, जिसको बोलते हैं one one into and six one one onto and seven many one into and eight many one onto. और वन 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 टू को बाइजेक्टिव बोलते हैं।
फर्स्ट टाइप क्या है, वन वन फंक्शन, जिसको injective functions भी बोलते हैं। और चलिए इसका डेफिनेशन देखते हैं। A function f such that a tends to b is called one to one या वन वन बोलो। If if distinct elements of A are mapped into distinct elements of B। इसमें बोल रहा है कि वन वन फंक्शन कब बोलेंगे, जब मेरा दो सेट है और दोनों सेट का एवरी एलिमेंट अलग अलग, एकदम अलग अलग जो है, जैसे यहाँ पे एक सेट ए है एंड एक सेट बी है और इसका मेरा एलिमेंट क्या है सेट ए का वन टू थ्री फोर है और इसका बी का ए बी सी है, और ये जो भी अलग अलग है, जैसे वन का अलग एलिमेंट है, इमेज है, अलग इमेज है ए, टू के लिए एक अलग इमेज है बी, थ्री के लिए एक अलग इमेज है सी एंड फोर के लिए एक अलग इमेज है डी। ये सारे सेट ए के एलिमेंट एंड सेट बी के एलिमेंट के लिए सबके लिए एक अलग अलग इमेज है। कोई भी एक एलिमेंट के लिए दो इमेज नहीं है। अगर दो इमेज हो जाएगा तो वो वन वन नहीं होगा। तो वन वन का मीनिंग यही है कि सेट ए का जो भी एलिमेंट है उसका इमेज सेट बी में सब क्या होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए। जैसे यहाँ पे एक और एग्जाम्पल है, सेट ए है एंड सेट बी है और ये one two three set A के एलिमेंट है और सेट बी का element A B C D है और यहाँ पे सबके लिए एक अलग अलग इमेज है। यहाँ पे एक खाली है, खाली है तो क्या इसको फंक्शन बोलेंगे, तो हाँ बोलेंगे। इधर सेट बी में खाली है तो उसको फंक्शन बोल सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे खाली रहता तो उसको नहीं बोलते। तो ये हो गया, मैं ये क्या होगा, ये मेरा भी, ये भी एक वन वन फंक्शन हो जाएगा, तो ये होगा फंक्शन होगा और ये भी मेरा क्या हो जाएगा, एक वन वन फंक्शन होगा। तो इसको एक जैसे यहाँ पे क्या एक, तो यहाँ पे हमको दिख रहा है कि अगर ये मेरा सेट ए है तो उसमें सेट ए का एलिमेंट, सेट ए में कितने एलिमेंट है फोर एंड सेट बी में कितने एलिमेंट है थ्री। वैसे ही यहाँ पे सेट ए में कितने एलिमेंट है थ्री और सेट बी में फोर। तो यहाँ से हमको दिख रहा है सेट ए के जितने भी एलिमेंट है वो क्या है, नंबर ऑफ सेट ए का एलिमेंट जो है वो बी से छोटा है और इसमें क्या है इक्वल है। तो क्या हम बोल सकते हैं कि सेट ए जो है वो less than equal to set B होना चाहिए। अगर ऐसा कुछ रह रहा है तो वो क्या हो जाएगा मेरा वन वन फंक्शन या बोले उसको वन टू वन फंक्शन। तो ये हो गया मेरा फंक्शन वन वन फंक्शन का डेफिनेशन। अब चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। यहाँ पे मेरा क्वेश्चन बोल रहा है इफ फंक्शन एक फंक्शन है जो कि क्या है थ्री एक्स माइनस वन है और इसको बताना है कि ये क्या है एक वन वन फंक्शन है या नहीं है।
तो वन वन फंक्शन होने के लिए क्या होना चाहिए, जो सेट ए है उसके सारे इमेज होना चाहिए, वो भी क्या होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए। तो मान लेते हैं कि एक्स वन मेरा x one equal to f x two, ये कंडीशन को अगर फुलफिल कर रहा है तो वन वन फंक्शन हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, three x one minus one, और यहाँ हो जाएगा three x two minus one. तो यहाँ से वन वन तो कट जाएंगे, तो बचा क्या मेरा three x one equal to three x two, और ये भी मेरे क्या हो जाएंगे, ये भी कट जाएंगे, तो आ गया मेरा क्या x one equal to x two. तो x one equal to x two आ गया, यानी कि क्या हो गया, ई इक्वल आ गया, तो इक्वल आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक वन वन फंक्शन हो जाएगा। एक डायग्राम के थ्रू देखते हैं, तो ये मेरा क्या हो गया, f y equal to three x minus one. तो चलिए इसका एक डायग्राम बनाते हैं। ये हो गया मेरा y, ये हो गया x, तो ये कितना आ जाएगा, x जब जीरो रहेगा, x अब जब जीरो रहेगा तो y मेरा क्या आ जाएगा, y मेरा माइनस वन आ जाएगा, तो यहाँ ले लेते हैं माइनस वन। जब y मेरा जीरो रहेगा तो x मेरा क्या आ जाएगा, वन बाई थ्री, तो वो ये हो गया मेरा वन बाई थ्री। तो इसका डायग्राम कैसे बनेगा, कुछ इस तरह बनेगा। मान लो यहाँ वन बाई थ्री है तो ये हो जाएगा। तो यहाँ से हमको दिख रहा है कोई भी लाइन खींचो, कहीं भी लाइन खींचो y के पैरेलल, सबके लिए एक अलग अलग, अगर y अलग है, एक यहाँ पे मान लो एक y है, y के लिए x का वैल्यू अलग है, यहाँ y है तो y अलग है तो उसके लिए भी x का वैल्यू अलग है। तो सारे y के अलग अलग वैल्यू के लिए x का वैल्यू क्या आ रहा है, अलग अलग आ रहा है, सेम नहीं है। सेकेंड क्या है मेरा, मेनी वन फंक्शन। तो मेनी वन क्या है, वन वन का अपोजिट है। उसमें था कि एक ही एलिमेंट होना चाहिए, सब एलिमेंट एक ही एलिमेंट के लिए एक ही इमेज होना चाहिए, और इसमें एक से ज़्यादा हो सकता है। जैसे डिफिनेशन देखते हैं, a function f a tends to b is said to be many one function if and only if two or more elements of A have same image in B. तो यहाँ पे मैपिंग के थ्रू देखते हैं, यहाँ पे मेरा एक सेट ए है एंड सेट बी है, और इसका एलिमेंट सेट ए का एलिमेंट है वन टू थ्री फोर और सेट बी का एलिमेंट है ए बी सी। और यहाँ पे हमको सेट ए के सारे एलिमेंट के लिए सेट बी का इमेज एग्जिस्ट कर रहा है, यानी कि ये तो फंक्शन है ही। और यहाँ पे दो यहाँ पे एलिमेंट है सेट ए का जिसका इमेज क्या है, एक है, और वो इमेज क्या है, ए है। तो दो एलिमेंट सेट ए का है जिसका इमेज एक ही है सेट ए बी में, तो ये क्या हो जाएगा, मेनी वन फंक्शन हो जाएगा। तो ये तो मेरा मेनी, मेनी वन फंक्शन हो गया। सेकेंड मैपिंग में क्या है, सेकेंड वाले में सेट ए है जिसका एलिमेंट वन टू थ्री फोर है एंड सेट बी है जिसका element A B C D है। और इसमें क्या है, इसमें बस सी डी खाली है, तो क्या ये सी डी मेरा इमेज है और जो कि क्या है, खाली है, जो किसी भी सेट ए से रिलेटेड नहीं है। तो क्या इस सारे को, इस सारे मैपिंग को एक फंक्शन बोलेंगे, तो हाँ बोलेंगे। अगर ये इसमें खाली रहता तो नहीं बोलते। और ये दोनों से यहाँ पे दो एलिमेंट है जिसका इमेज क्या है, सेम है ए, तो ये क्या हो जाएगा, मेनी वन फंक्शन हो जाएगा।
एग्जाम्पल यहाँ पे एक एफ एक्स दे रखा है जो कि एक्स स्क्वायर है और एक्स जो है एनी रियल नंबर है, तो बताना है कि मेरा जो फंक्शन है वो क्या मेरा वन मेनी वन होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पे x के लिए x का वैल्यू वन के लिए चेक करते हैं कितना आता है इसका वैल्यू। तो x के लिए x का वैल्यू जब वन रखेंगे तो ये मेरा एफ एक्स क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। जब x का वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो मेरा क्या आ जाएगा एफ एक्स, तब भी मेरा एफ एक्स क्या आ जाएगा, वन ही आएगा। तो यहाँ से मेरा क्या आ गया एफ वन और एफ माइनस वन दोनों किसके इक्वल है, दोनों वन के इक्वल है। तो जब दो वैल्यू के लिए सेम वैल्यू आ गया तो क्या ये वन वन या मेनी वन क्या बोला जाएगा इसको, इसको मेनी वन बोला जाएगा। इसको डायग्राम के थ्रू भी देखते हैं। तो ये रहा मेरा y एंड x और मेरा जो फंक्शन है वो क्या बोल रहा है, एफ एक्स जो है वो एक्स स्क्वायर है। तो यहाँ से हमको क्लियरली दिख रहा है कि माइनस वन और वन पर y का वैल्यू क्या है, सेम है। तो इसका डायग्राम कुछ ऐसे बन जाएगा। और ये रहा, यहाँ कट करेंगे तो यहाँ एक y के वैल्यू के लिए वन के लिए y का वैल्यू वन के लिए x का वैल्यू मेरा दो आएगा, एक होगा माइनस वन और ये एक होगा प्लस वन। तो ये रहा x का value minus one and plus one और ये रहा y का वैल्यू जो कि वन है और वन के लिए x का वैल्यू कितना है, दो है। तो ये हो गया ग्राफ के थ्रू। अब थर्ड नंबर मेरा क्या है, function into function. Many one और वन वन फंक्शन में था कि अगर कोई भी सेट बी का एलिमेंट खाली रह रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बस उसमें चेक करना था कि कोई भी सेट ए है क्या उसका दो एलिमेंट का इमेज बी में अलग-अलग है या एक ही है, तो फर्क पड़ता था वहाँ पे। और यहाँ मेरा इनटू फंक्शन में उसको नहीं देखना है, यहाँ पे देखना है कि हमको कितना खाली रह रहा है और कितना खाली नहीं रह रहा है। तो ये चलिए डिफिनीशन देखते हैं। तो बोल रहा है a function f A tends to B is called into function if and only if there exist at least one element in B which is not the image of any element of A, that is the range of F is proper subset of codomain of F. और यहाँ पे मेरा सेट, चलिए इसको मैपिंग के थ्रू देखते हैं। यहाँ पे मेरा क्या है, एक सेट ए है एंड सेट अनदर सेट क्या है, बी है। और इसका मैपिंग कैसे हो रहा है, ये ए है, ये वन से है, बी है टू से है एंड सी है थ्री से। यहाँ पे एक क्या हो रहा है, खाली हो रहा है। तो ये इनटू फंक्शन का मीनिंग ही यही है कि अगर मेरा कोई सेट बी में अगर कोई भी एलिमेंट खाली रह रहा है तो वो क्या हो जाएगा, इनटू फंक्शन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे अगर इसको इतना ही देखो, इस सबको देखो, तो ये मेरा क्या है, एक एक ये वन वन फंक्शन दिख रहा है, तो इस फंक्शन को वन वन फंक्शन भी बोलेंगे और इस फंक्शन को इनटू फंक्शन भी बोलेंगे। और इसको क्या बोलेंगे, यहाँ पे मेरा क्या हो रहा है, दो सेट ए के दो एलिमेंट के लिए इमेज मेरा क्या है, एक ही है, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको मेनी वन बोलेंगे और इनटू बोलेंगे। तो मेनली देखा जाए तो हमारे पास दो ही फंक्शन होता है, फंक्शन का टाइप दो ही है, बाकी सब क्या है उसके जुड़वा भाई की तरह है, थोड़ा थोड़ा बस सब में चेंजिंग हो जाता है और डिफिनीशन चेंज हो जाता है। और यहाँ पे लिखा हुआ है co domain not equal to range of F. तो यहाँ पे को डोमेन क्या हो गया, को डोमेन इक्वल टू यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये सब क्या हो गया को डोमेन। और रेंज क्या हो गया, रेंज हो गया मेरा वन एंड टू। तो यहाँ पे मेरा क्या होना चाहिए, दोनों इक्वल नहीं होना चाहिए, तो यहाँ दोनों इक्वल नहीं है, तब क्या हो जाएगा, ये इनटू फंक्शन हो जाएगा। तो यहाँ से ये प्रूव हो गया। Now onto function, onto बोलो या सर्जेक्टिव बोलो, तो a function f A tends to B is onto if every element of B is the image of some element of A, that is B equal to range of F. वहाँ क्या था, इनटू में, इनटू में था कि रेंज और कोडोमेन इक्वल नहीं होना चाहिए, और यहाँ पे है दोनों इक्वल होना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई भी इमेज अगर खाली रहता है, सेट बी का कोई भी एलिमेंट खाली रहता है, तो ये ऑन टू नहीं कहलाएगा। जैसे यहाँ पे मैपिंग में दे रखा है, ए मेरा क्या है वन टू थ्री फोर, बी है ए बी सी, और इसका वन रिलेटेड है ए से एंड टू थ्री रिलेटेड है बी से एंड फोर सी से, कोई भी इमेज खाली नहीं है, तो ये हो जाएगा, ये मेरा ऑन टू हो जाएगा। और यहाँ मेरा क्या है, एक सेट ए है वन टू थ्री और बी है ए बी सी डी, ये सब एक दूसरे से रिलेटेड है, तो ये एक मेरा मेनी वन टाइप भी हो गया और ये मेरा वन वन टाइप भी हो गया, और इसको ऑन टू भी बोलेंगे। और यहाँ पे रेंज और कोडोमेन इक्वल है, कोडोमेन क्या है मेरा A B C, A B C हो गया, और रेंज भी क्या है ए बी सी, तो यहाँ से क्लियरली हमको दिख गया कि कोडोमेन और रेंज इक्वल है, तो ये क्या हो जाएगा, ऑन टू फंक्शन हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है मेरा one one into, one one और इनटू, तो वन वन में क्या था, ए सेट ए के जो भी एलिमेंट है उसका अलग अलग सेट बी में इमेज होना चाहिए। और इनटू में क्या था, इन इनटू में था कि जो सेट बी है उसमें एक इमेज खाली रहना चाहिए, तो यहाँ पे क्या है, एक खाली है और सबका अलग अलग इमेज है, तो ये क्या हो जाएगा वन वन इनटू। वैसे ही मेरा वन वन ऑन टू में क्या था, वन वन में था वही सबका अलग अलग होना चाहिए और ऑन टू में था कि खाली नहीं रहना चाहिए, तो यहाँ पे क्या है, खाली नहीं है, और इसी को हम बाइजेक्टिव बोलते हैं। और इनवर्स फंक्शन जो होता है वो बाइजेक्टिव फंक्शन को ही इनवर्स में इनवर्स निकाल, बाइजेक्टिव फंक्शन का ही इनवर्स निकाल सकते हैं। तो ये हो गया मेरा one one into and one one onto. Next है मेरा many one and into. Many one में था कि जो भी मेरा सेट ए का एलिमेंट है उसका, उसके दो एलिमेंट का सेट बी में एक ही इमेज होना चाहिए। जैसे यहाँ पे टू एंड थ्री का इमेज सेट बी में एक ही है, तो ये हो गया मेनी वन का कंडीशन। एंड इनटू का कंडीशन क्या था कि इनटू में था कि कोई इसमें सेट बी में कोई भी एक एलिमेंट खाली रहना चाहिए, तो यहाँ पे क्या है, ये ई खाली है, तो ये हो गया मेनी वन इनटू फंक्शन। वैसे यहाँ पे मेनी वन ऑन टू फंक्शन है, तो मेनी वन के लिए तो यहाँ हो गया वन और टू का, वन और टू जो है वो से, ये सेट बी के एलिमेंट ए से रिलेटेड है, और ऑन टू में था कि खाली नहीं रहना चाहिए, तो यहाँ पे कोई भी एलिमेंट खाली नहीं है, तो हो गया मेनी वन ऑन टू। तो ये हो गया जो भी जितने भी टाइप ऑफ फंक्शन थे वो सबको एक मैपिंग के रूप में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो ये सारे वो तरीके हो गए। अगर मैपिंग के रूप में जान गए कि कैसे रिलेट करेंगे, तो अगर वो एक फंक्शन दे रखा है और फंक्शन दे के बोले कि हाँ इसका आप बताइए मेन कौन से टाइप ऑफ फंक्शन है, तो उसको एक डायग्राम के रूप में आप चेक करके भी बता सकते हैं, जैसे मैंने मेनी वन और वन वन फंक्शन को बताया।